इंशानियत फूई शर्मशार दहेज दानों ने नई नवेली दुल्हन को पहली ही रात दी अमानवी यातनाएं प्राइबेट पाइट में डाली गर्मराड जम करकी पिटाई माय के वालों को भी जम कर पिटा पुलिस ने भी नहीं सुनी फरियाद पिलित ने लगाई सीओ से निया की गुहार यूपी के बदाईं में दिल दहला देने वाली ऐसी बारदात सामने आई है जिसे सुनकर सभी की रूह काप जाएगी वहीं पुलिस की कारे प्रडाली को देख लोगों का पुलिस पर से भी स्वास ही उठ जाएगा जी हाँ दहेज दानों ने दहेज की खातीर नई नवेली दुल्लन को पहली ही रात न सिर्फ उसकी जम कर पिटाई की बलकि उसके प्राइबेट पार्ट में लोहे की गर्म सरिया डाल कर उसे यातनाए दे ससुराली जनों का आतंकी यहीं खत्म नहीं हुआ माय के वाले जब बेटी के घर पहुँचे तो उन पर हमला हुआ थाना सहसवान के गाम मुडारी निवासी भूदेव ने अपनी पुत्री उर्मीला की साधी 21-6-2021 को सुनीर पुत्र पितामबर निवासी ग्राम उस्पानपूर थाना जरीफ नगर के साथ हिंदू रित्रिवाज के साथ की थी उसने अपनी हैसियत के हिसाब से दान दहेज दिया था लेकिन उसके पती योंग सास जेठ जिठानी चाचा सहीत ससुराली जन दहेज से संतुष्ट नहीं थे और वे दहेज की मांग करने लगे मांग पूरी ना होने से घुसाए ससुराली ने उनकी बेटी को यातनाएं देते हुए उसके प्राइबेट पार्ट आद पर गंभीर चोट पहुचाई जिससे उसकी हालत बिगड़ गई जिसका उन्होंने नेजी अस्पताल में इलाज कराया जिसकी हालत गंभीर बनी गंभीरता से लेते हुए ततकाल महिडा पुलिस को बुला कर उसका बयान दर्ज करने को कहा बकौल भूदेव पिडिता जब थाना जरीफ नगर पुलिस से न्याय की गुहार लगाने पहुची तो पुलिस ने उसकी ब्यता सुनेने के बजाए उसे थाने से भगा दिया बा पुलित परिवार अभी भी डारावस सहमा हुआ है और उसने आला अपसरों को प्रेशीत प्रार्तना पत्र में न्याय की गुहार लगाई है देखाए श्रीम कोड में इसमें विवाहित मैंगा ने अपने ही ससुराल पक्ष के लोगों पर दहित प्रताना से संबंद रिकतिकाई गंभीर आरोप लगाए है इस संबंद में जरितनका ठाना पर एपाया पंजिकरत करनी गई है और मुख्या आरोपी पतिकी किरफतारी भी करनी गई है जो भी वि प्रतारी गई किजआए